सिवनी में 11 दिसंबर के दिन महाराष्ट्र सीमा से लगे मध्य प्रदेश के सिवनी के दक्षिण सामान्य वन मंडल अतिरिक्त खबासा रेंज के जंगल में शर्मिली उर्फ बाघिन टी नाइनटीन की संदिग्ध हालत में शव मिलने के मामले में चौंकाने वाला खुलासा वन विभाग ने किया है।
वन विभाग के मुख्य वन संरक्षक ने इस पूरे मामले में खुलासा करते हुए बताया कि महाराष्ट्र की जंगल की सीमा में अज्ञात शिकारियों द्वारा बाघिन को मौत के घाट उतारा गया था और दरअसल बाघिन की टेरिटरी महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश दोनों के जंगली सीमा पर थी, लेकिन महाराष्ट्र वन विभाग ने बाघिन के शिकारियों को पकड़ने के बजाय बदनामी और कार्यवाही से बचने के लिए ऐसा कदम उठाया, जिसके कारण उस पर ही शक की सुई आकर टिक गई। बताया जा रहा है कि महाराष्ट्र वन विभाग ने अपने चौकीदारों की मदद से बाघिन के शव को बैलगाड़ी में रखकर मध्य प्रदेश की सीमा में फिकवा दिया। मुखबिर की निशानदेही पर चौंकाने वाला खुलासा हुआ है।
देखिए, हमारे दक्षिण सिवनी सामान्य वनमंडल के खबासा परिक्षेत्र में 11 दिसंबर को एक मादा बाघ का शव संदिग्ध अवस्था में मिला था। टी नाइनटीन उसका हमारा कोड जो नाम है उसको स्थानीय लोग उसको शर्मीली के नाम से ज़्यादा विख्यात थी वो। तो विचरण है वो महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के दोनों गाँव में था, गाँव में सीमा से लगे हुए। जो स्थान है जहाँ वो बाघिन पाई गई वो महाराष्ट्र सीमा से बिल्कुल लगा हुआ है। टीम का गठन किया गया और मुखबिर तंत्र को बनाया गया, जिससे जानकारी प्राप्त हुई कि महाराष्ट्र में इसका शव, महाराष्ट्र से इसका शव लाके मध्य प्रदेश के वन क्षेत्र में डाला गया है, बैलगाड़ी से लाके। कल एक धाम सिंह खंडाते है, एक सुरक्षा श्रमिक है महाराष्ट्र वन विभाग का, उसको गिरफ्तार किया गया है। आज उसके द्वारा ये सूचना दी गई है कि बैलगाड़ी से लेके मादा बाघ के शव को मध्य प्रदेश में लाके डाला गया था। धाम सिंह खंडाते को उसके द्वारा कुछ नाम बताए गए हैं, वो अब जांच का विषय इसलिए पूरा नामों का खुलासा भी नहीं किया जाएगा। आगे जो जांच होगी उसमें कुछ चीज़ें सामने आएंगी।
फिलहाल सिवनी वन विभाग ने महाराष्ट्र वन विभाग के एक चौकीदार धाम सिंह को उसके ठिकाने से गिरफ्तार कर लिया है। मध्य प्रदेश के सिवनी वन विभाग के हाथ लगे चौकीदार ने अपने कबूलनामे में कई नामों की जानकारी सिवनी वन विभाग को दी है। वन विभाग सभी को जल्द गिरफ्तार करने की बात कह रहा है। इस खुलासे के बाद शिकार के मामले में महाराष्ट्र वन विभाग की भूमिका संदिग्ध नजर आ रही है। साथ ही बाघिन के शिकारियों को बचाने का आरोप भी महाराष्ट्र वन विभाग पर लग रहा है। Bureau report, Dabang news.